Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम शुरू करेंगे चैप्टर नाइन data handling. ये वीडियो इस चैप्टर का introduction वीडियो है और इसके अंदर हम इस चैप्टर में यूज होने वाली सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो समझते हैं कि डाटा होता क्या है। एनी न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन जो कि नंबर्स में हो उसे हम डाटा बोलते हैं। डेली लाइफ में बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, जैसे students in each class of a school, किसी स्कूल के अंदर हर एक क्लास में कितने कितने बच्चे हैं, ये एक डाटा हो गया। Marks obtained in all subjects by a student, किसी स्टूडेंट के उसके सारे सब्जेक्ट्स में English, Hindi, maths, science, S S T में कितने कितने मार्क्स हैं, वो हो गया एक data. Favourite sports of students of class six, आपकी क्लास के बच्चों से पूछा कि आपका फेवरेट स्पोर्ट्स क्या है, तो कुछ बच्चों ने जवाब दिए होंगे, किसी ने क्रिकेट बोला होगा, किसी ने फुटबॉल बोला होगा, तो वो भी एक डाटा है। तो पूरे हमारे डेली लाइफ के अंदर बहुत सारे डाटा होते हैं, ऑलमोस्ट एवरीथिंग जो है वो डाटा ही होती है। अब ये तो हुआ डाटा। अब डाटा का हैंडलिंग, data handling का मतलब हो गया, हैंडलिंग का मतलब हो गया डाटा को यूज करके कुछ भी आगे उससे रिलेटेड कुछ काम करना। अब डाटा को हमने निकाल लिया, जैसे कि students in each class of a school, आपके स्कूल में हर क्लास में कितने बच्चे हैं, ये हमने एक डाटा निकाल लिया। इसको निकाल के हमने रिकॉर्ड कर लिया, तो डाटा को निकाल के रिकॉर्ड कर लिया, तो हैंडलिंग के अंदर रिकॉर्डिंग हो गई है। उससे फिर ऑर्गेनाइज कर लिया। Let suppose कि हमने उन्हें असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया कि कौन सी क्लास में ज़्यादा बच्चे हैं, कौन सी में कम हैं, तो उसको एक ऑर्गेनाइज तरीके से लिख लिया। और फिर आता है एनालाइज। एनालाइज से मतलब है कि उस डाटा से रिलेटेड कुछ प्रॉपर इंफॉर्मेशन निकालना या कोई एक ऐसी चीज़ निकालना जिससे हम कोई अंदाज़ा लगा सकें या कोई फ्यूचर में कोई प्लान बना सके। तो डाटाज निकाले ही इसलिए जाते हैं ताकि उनसे हम कोई नॉलेज इकट्ठा कर सकें। तो डाटा का हैंडलिंग में बेसिकली ये तीन चीज़ें आती हैं, उसे रिकॉर्ड करना और उसको प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज करना और फिर उससे कोई प्रॉपर रिजल्ट निकालना। ये हो गया है data handling का मतलब। नेक्स्ट जो इसके अंदर टॉपिक है वो है रिकॉर्डिंग डाटा। सबसे पहला तो काम रिकॉर्ड ही है ना, तो डाटा को रिकॉर्ड करना, देखिए एक एग्जांपल से समझिए, ये आपकी बुक का ही एक एग्जांपल है। Let suppose ये ट्वेंटी बच्चे हैं, ये बीस बच्चों का फ्रूट की जो उनकी चॉइस है वो दे रखी है। राघव को बनाना पसंद है, प्रीति को एप्पल पसंद है, अमर को गुआवा पसंद है, फातिमा को ऑरेंज पसंद है। इसी तरह से ये टोटल ट्वेंटी स्टूडेंट्स हैं। इन सब से बारी बारी से पूछा गया कि आपका फेवरेट फ्रूट कौन सा है, तो उन्होंने ये जवाब दे दिया। तो ये जो चीज़ आपको देख रहे हैं ये एक डाटा का रिकॉर्ड है। ये हमने रिकॉर्ड कर लिया कि क्लास के अंदर किस किस बच्चे को कौन कौन सा फ्रूट पसंद है। तो सिंपली ये होती है डाटा की एक रिकॉर्डिंग। तो रिकॉर्डिंग का काम खत्म।
रिकॉर्ड करने के बाद इस डाटा को हमें ऑर्गेनाइज करना होता है, यानी प्रॉपर तरीके से इसको हमें लिखना होता है। तो जो नेक्स्ट टॉपिक है इसके अंदर वो हो गया है ऑर्गेनाइजिंग डाटा। अब डाटा को ऑर्गेनाइज करने का तरीका होता है टेबुलर फॉर्म। आप नीचे एक टेबल देख रहे होगे, ये टेबुलर फॉर्म है डाटा को ऑर्गेनाइज तरीके से लिखने का। इसके अंदर बेसिकली तीन कॉलम बनते हैं। पहला कॉलम जो होता है वो ये कि आप डाटा में दिखाना क्या चाह रहे हो। अगर मैं इसी एग्जाम्पल को ले लूं तो यहाँ पे मैं चॉइस दिखाना चाह रहा हूं बच्चों की कि बच्चों को कौन कौन से फ्रूट पसंद है। यहाँ पे मैंने मोटा मोटा देखा कि चार ही फ्रूट्स के बारे में बात चल रही है। वो जो चार फ्रूट्स हैं वो हैं एप्पल, बनाना, गुआवा और ऑरेंज। नेक्स्ट इसके अंदर बीच में जो कॉलम होता है ये होता है tally marks. Tally marks एक रफ तरह का काम होता है। जैसे हम रफ काम करते हैं ना, रफ के बाद फिर वहां से फेयर उतार देते हैं, तो ये एक रफ तरह का काम होता है। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि tally marks का यूज क्या होता है। तीसरे के अंदर हम लिखेंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, यानी एप्पल कितने बच्चों को पसंद है वो हम यहाँ से गिनेंगे और यहाँ पे लिख देंगे। बनाना कितने बच्चों को पसंद है वो यहाँ से हम गिन लेंगे, कितने स्टूडेंट्स हैं जो बना बनाना को पसंद करते हैं वो यहाँ पे लिख लेंगे। तो टेबुलर फॉर्म में बेसिकली ये तीन कॉलम्स होते हैं। अब हम इस डाटा से जो यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो रखी है, ये डाटा का रिकॉर्डिंग है, इस डाटा के रिकॉर्ड से इसे हम एक टेबुलर फॉर्म में ऑर्गेनाइज करते हैं। तो चॉइस तो मैंने लिखी ली है, यहाँ पे चार ही फ्रूट्स हैं जो बच्चों को पसंद आ रहे हैं। अब इसमें हम इसे ऑर्गेनाइज करना शुरू करते हैं। तो मैं सिखाता हूं आपको कि tally marks का एक्चुअली क्या यूज होता है। tally marks एक रफ तरह का काम होता है। हम जो रिकॉर्डेड डाटा है उस पर नज़र डालते रहते हैं और पहले tally marks के अंदर एंट्री करते रहते हैं। जब ये एंट्रीज हो जाती हैं फिर हम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, जो कि हमारा एक फेयर काम है, उसमें हम फाइनल एंट्री कर देते हैं। अब tally marks को पहले समझ लीजिए कि tally marks को कैसे लिखते हैं। अगर आपको एक चीज़ दिखानी है तो ये वन लिखेंगे, दो हैं तो दो स्टिक लग जाएंगी, तीन है तो तीन स्टिक लग जाएंगी, चार है तो चार स्टिक लग जाएंगी, और अगर कोई पांच चीज़ है तो पांच के लिए वन टू थ्री फोर और ये एक ऐसे स्लांटिंग लाइन लग जाती है। और अगर सिक्स है तो ये फाइव हो गया, एक सिक्स हो गया, सेवन है तो इसके साथ एक और लगा दिया। It means कि ये जो एक सेट बनता है ना, ये फाइव का सेट होता है, तो एकदम से दिखाई दे जाता है। अगर कोई पांच चीज़ें तो एकदम से सेट में वो दिख जाती है आसानी से। अगर ढेर सारी सिर्फ लाइन ही लगा दोगे तो उसको फायदा क्या हुआ ऑर्गेनाइज करने का? ऑर्गेनाइज का मतलब ही ये है कि चीज़ें एकदम से साफ दिखने लगे। तो tally marks का भी मैं इसके अंदर यूज करूंगा। पहला है राघव। राघव को बनाना पसंद है।
तो बनाना वाले कॉलम में मैं एक स्टिक लगा दूंगा यहाँ पे कि एक बच्चे से मैंने पूछ लिया, उसको बनाना पसंद है, और यहाँ पे ये मैं मार्क भी कर देता हूँ साथ साथ, कहीं गलती से मैं इसे दोबारा एंटर ना कर दूँ। फिर मैंने प्रीति से पूछा, उसे एप्पल पसंद है, तो एप्पल के सामने एक स्टिक लगा दूंगा मैं। एप्पल के सामने स्टिक लग जाएगी तो ये एक एंट्री हो गई है, इसे भी मार्क कर देता हूँ। फिर अमर से पूछा गुआवा, गुआवा में स्टिक लगा दी। फिर मैंने पूछा फातिमा से ऑरेंज, तो ऑरेंज में एक स्टिक लगा दी। मार्क साथ साथ करते रहेंगे। नेक्स्ट फिर एप्पल है, एप्पल में एक स्टिक लगा दी। फिर है बनाना, बनाना में एक स्टिक लगा दी। फिर है ऑरेंज, ये ऑरेंज में लगा दी। फिर है गुआवा, गुआवा में लगा दी। फिर है बनाना, बनाना में लगा दी। फिर बनाना आ गया तो ये बनाना की एंट्री हो गई। फिर एप्पल है तो एप्पल की एंट्री यहाँ पे कर दी मैंने। फिर बनाना आ गया। अब यहाँ पे ऑलरेडी चार स्टिक लग चुकी है, तो पांचवी लगाने के लिए ये सेट बना देंगे पांच का, तो ये पांच का एक पूरा सेट बन गया। इसके बाद फिर बच्चे ने कहा एप्पल, तो एप्पल की एंट्री हो गई। फिर कहा बनाना, तो बनाना ये पांच का सेट हो गया, ये एक और साथ में हो गया, ये सिक्स हो गया। फिर बच्चे ने कहा नेक्स्ट ने ऑरेंज, तो ऑरेंज की एंट्री यहाँ पे कर देते हैं। फिर कहा गुआवा, तो गुआवा के सामने ये एंट्री हो गई। फिर बोला एप्पल, तो एप्पल यहाँ पे चार ऑलरेडी है ना, तो ये पांचवा बच्चा है जिसने एप्पल को अपनी चॉइस बताया है, तो ये पांच के लिए ये स्टिक लग गई, ये पांच का सेट बन गया। फिर नेक्स्ट बच्चे ने कहा बनाना, तो ये बनाना ये हो गया। फिर बोला गुआवा, तो गुआवा की एंट्री यहाँ हो गई। फिर नेक्स्ट बच्चे ने बोला बनाना, तो बनाना की एंट्री यहाँ पे हो गई। ये होता है एक्चुअली tally marks का जो यूज होता है। वैसे इस तरह के क्वेश्चन में tally marks का आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। यहाँ तो आप सीधा सीधा बनाना गिन लो, बनाना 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 बनाना, जितने बनाना है उतने आप यहाँ पे लिख दो और उतने ही यहाँ पे स्टिक लगा दो। tally marks का यूज़ आपका बेसिकली बड़ी क्लासों में ज़्यादा होता है, जहाँ पे डाटा आपका डेसिमल्स में होता है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। चलिए ये तो होगा tally marks, यूज़ करना तो आप सीख ही गए। अब यहाँ से ये एक फेयर काम है, यहाँ से हम अपने रफ सॉरी ये ये रफ काम है, यहाँ से हम फेयर एंट्री कर लेंगे। तो एप्पल देखा मैंने पांच बच्चों को पसंद है, तो यहाँ मैं फाइव लिख लेता हूँ। बनाना देखा मैंने, ये फाइव का सेट है, सिक्स सेवन एट, ये एट बच्चों को पसंद है। Guava one two three four, चार बच्चों को पसंद है। और ऑरेंज वन टू थ्री, ये तीन बच्चों को पसंद है। अब इनका टोटल भी आपका वही आना चाहिए जितने बच्चों की यहाँ पे बात चल रही है। ये टोटल मैंने गिन रखे हैं, ट्वेंटी स्टूडेंट्स हैं। आप ये देखोगे तो ये भी ट्वेंटी ही आएगा, एट फोर ट्वेल्व और ट्वेल्व और ये एट ट्वेंटी हो गया। ये होता है ऑर्गेनाइजिंग डाटा टेबुलर फॉर्म का यूज करते हुए। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका pictograph. अब pictograph नाम से ही समझ लीजिए, पिक्टो, पिक्टो का मतलब हो गया इसके अंदर पिक्चर नाम आ रहा है, यानी पिक्चर्स का यूज किया जाएगा। एक ऐसा ग्राफ बनाया जाएगा जिसके अंदर आपकी पिक्चर्स होंगी। एक क्वेश्चन मैंने बना के रखा हुआ है यहाँ पे, ये एक टेबुलर फॉर्म ही है, ये एक डाटा का ऑर्गेनाइजेशन लिख रखा है मैंने, कोई डाटा है ये, ये क्लास है और ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इन चार क्लासों में कितने कितने बच्चे हैं वो यहाँ पे मैंने डाटा लिख रखा है। फर्स्ट क्लास में ट्वेंटी स्टूडेंट्स हैं, सेकंड में थर्टी हैं, थर्ड में ट्वेंटी फाइव हैं, फोर्थ क्लास में फोर्टी स्टूडेंट्स हैं। अब ये तो हो गया एक न्यूमेरिकल फॉर्म। इस न्यूमेरिकल फॉर्म से हम एक pictograph बनाना है, तो वहां पे हम पिक्चर्स का यूज करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन को करते कैसे हैं। इसमें बेसिकली आपके दो ही कॉलम बनेंगे। पहले कॉलम में तो वही लिखा जाएगा, जैसे यहाँ पे क्लास लिखी हुई है ना, तो हमने वन टू थ्री फोर ये चार क्लासेस लिख दी। यहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के अंदर आप नंबर नहीं लिखोगे, नंबर की जगह कोई पिक्चर बनाओगे। तो मैं पिक्चर बना लेता हूँ कि स्टूडेंट्स है ना, तो स्टूडेंट्स के लिए मैं एक स्टूडेंट ही बना लेता हूँ, ये स्टूडेंट, इस पिक्चर का मैं यहाँ पे यूज कर लूंगा। अब क्लास वन के अंदर बीस बच्चे हैं। अब ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे टोटल बीस ही बच्चे बना दूं, यानी बीस फोटो बना दूं, ऐसा नहीं है। आप इसमें pictograph में क्या होता है कि नंबर्स पे ध्यान देके ये देखते हैं कि हम मैक्सिमम क्या टेबल ले सकते हैं। मैं देख रहा हूं कि यहाँ पे ट्वेंटी, थर्टी, ट्वेंटी फाइव, फोर्टी, तो टेन का टेबल यहाँ पे चल रहा है। ये ट्वेंटी फाइव है तो टेन का हाफ करेंगे तो फाइव भी आ जाएगा। It means कि इस एक पिक्चर को मैं टेन स्टूडेंट्स ले लेता हूं। ये ले लिया मैंने टेन स्टूडेंट्स। अब इसमें कॉमन सेंस का यूज करना है कि फर्स्ट क्लास के अंदर बीस बच्चे हैं और एक फोटो का मतलब है, एक पिक्चर का मतलब है टेन स्टूडेंट्स। तो अगर हमें ट्वेंटी दिखाने हैं तो टेन और टेन हो गया है ट्वेंटी। It means यहां पे हम दो स्टूडेंट्स की पिक्चर बना देंगे, ये टेन और ये टेन। तो ये जो चीज़ है ना, यहाँ मेंशन करना बहुत ज़रूरी है कि आप कितना ले रहे हो एक पिक्चर को। अब ऐसे ही सेकंड क्लास के अंदर थर्टी स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ पे हम थ्री पिक्चर्स बना देंगे, वन टू और ये थ्री, तो ये तीस हो गए हैं। थर्ड के अंदर ट्वेंटी फाइव बच्चे हैं, तो ट्वेंटी तो हम साफ साफ दिखा देंगे, एक और ये दो, ये तो ट्वेंटी हो गए। अब ट्वेंटी फाइव, ये जो फाइव है ना, ये टेन का हाफ होता है। तो इस तरह के क्वेश्चन में आप आधी पिक्चर बना दो। ये मैंने इसका एक हाथ बनाया, एक पैर बनाया, ये आधी पिक्चर है, यानी कि अगर पूरा टेन के बराबर है तो आधा फाइव के बराबर हो गया। इस तरह से आप इसे दिखाते हैं। फोर्थ क्लास के अंदर फोर्टी स्टूडेंट्स हैं, तो एक पिक्चर टेन, दूसरी पिक्चर ट्वेंटी, तीसरी पिक्चर थर्टी और ये चौथी पिक्चर दिखा देगी चालीस बच्चों को। तो ये होता है pictograph. अब इसमें आप फाइव का टेबल भी ले सकते थे क्योंकि ये सारे फाइव के टेबल में भी आते हैं। अगर आप यहाँ पे एक पिक्चर को फाइव के बराबर लेते तो फाइव फोर जार होता है ट्वेंटी, तो आप यहाँ पे फोर पिक्चर्स बनाते। और फाइव सिक्स जार होता है थर्टी, तो तीस बच्चों को दिखाने के लिए आप यहाँ पे सिक्स पिक्चर्स बनाते। तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है। लास्ट जो इसके अंदर टॉपिक है वो है bar graph. अब ये तो था पिक्चर को यूज करके डाटा को दिखाना, तो pictograph. ये है bar graph, यानी बार को यूज करके, बार्स का यूज करके आप किसी डाटा को रिप्रेजेंट करोगे। अब इसी क्वेश्चन को ले लेते हैं, यही हमारा एक क्वेश्चन है, इसको मैं अब bar graph की फॉर्म में दिखाता हूं। तो bar graph बनाने के लिए बेस्ट होता है अगर आप बार कॉपी का, बार पेज का यूज करें तो ठीक रहता है, उसमें चीजें साफ दिखाई देती हैं। यहाँ पे मुझे दिखाना है class one two three four, तो जो हॉरिजॉन्टल लाइन है यहाँ पे मैं लूंगा क्लास को, और एक एक कॉलम छोड़ के यहाँ से मैंने ये छोड़ दिया, फिर वन लिख लिया, फिर छोड़ दिया टू लिख लिया, फिर छोड़ दिया थ्री, छोड़ दिया फोर, एक एक का गैप रख के क्लास का नाम लिख दिया मैंने फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। ये जो वर्टिकल है, वर्टिकल के ऊपर लेना होता है आपको स्केल, और स्केल पे यहाँ दिखाना होता है, आप दिखाना क्या चाह रहे हो, यहाँ स्टूडेंट्स दिखा रहे हो ना, तो यहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखा जाएगा। और स्केल से मेरा मतलब ये है, जैसे यहाँ आपने एक पिक्चर को टेन स्टूडेंट्स लिया है ना, इसी तरह से इस एक कॉलम को आप टेन के बराबर ले लोगे, तो दूसरा कॉलम तक ट्वेंटी हो गया, तीसरे कॉलम तक थर्टी हो गया, और चार कॉलम की हाइट हो गई है फोर्टी के बराबर। तो ये स्केल होता है, ये भी आपको यहाँ मेंशन करना होता है कि आप एक बॉक्स को ले रहे हो टेन स्टूडेंट्स के बराबर। अब यहाँ पे इसे हम दिखाते हैं, ये हमारी क्लास फर्स्ट है, क्लास फर्स्ट के अंदर ट्वेंटी स्टूडेंट्स हैं, तो इस फर्स्ट के ऊपर मैं बार बना दूंगा ट्वेंटी हाइट तक, यहाँ ट्वेंटी है ना, तो यहाँ इसकी ये हाइट हो गई है। और इसे मैं मैं तो पेन से कर रहा हूँ, आप इसे पेंसिल से करना और स्केल से साफ साफ करना। पेन से मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको साफ दिखाई दे। तो यहाँ देखते ही पता चल जाएगा bar graph में कि क्लास फर्स्ट के अंदर ट्वेंटी बच्चे हैं, सेकंड क्लास में है थर्टी स्टूडेंट्स, तो सेकंड क्लास के ऊपर एक बार बनेगा और वो थर्टी हाइट तक बनेगा। ये इसकी थर्टी के सामने ये यहाँ तक हो गया, इसे नीचे तक जोड़ देंगे तो ये बार बन गया। थर्ड क्लास के अंदर है ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स, तो ये पहला बार ट्वेंटी, ये सॉरी ये टेन, ये ट्वेंटी और ट्वेंटी और इसके बीच में आ गया है ट्वेंटी फाइव।
तो यहाँ तक ये ट्वेंटी फाइव हो गया, क्योंकि थर्टी और ट्वेंटी के बीच में यहाँ ट्वेंटी से ऊपर ये पांच यूनिट है छोटे, तो ये ट्वेंटी फाइव हो गया। फोर्थ फोर्थ में है फोर्टी स्टूडेंट्स, तो टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, ये फोर्टी तक हाइट हो गई है। मार्क कर दिया, इसको यहां तक जोड़ दिया और ये बन गया फोर्टी का ग्राफ। तो ये होता है bar graph. बस यही आपका इसमें लास्ट टॉपिक था। इसके अंदर जितनी भी चीज़ें मैंने आपको इस introduction में बताई हैं यही सारी आपके चैप्टर्स में भी हैं। अब pictograph के अंदर और bar graph के अंदर दो तरह के क्वेश्चन आते हैं। या तो आपको pictograph बना के दे देगा और कुछ क्वेश्चंस पूछ लेगा, और दूसरा कि आपको क्वेश्चन दे देगा, pictograph बनाने के लिए बोल देगा। ऐसे ही bar graph के अंदर भी bar graph दे देगा और आपसे कुछ छोटे मोटे क्वेश्चंस पूछ लेगा, या फिर क्वेश्चन ही दे देगा और आपसे bar graph बनवा लेगा। बस ये लास्ट टॉपिक था इस चैप्टर का। क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।